तो protection हमारे के जो होते हैं, protection basically sheet protection, file protection जो करते हैं, उसका Excel में कैसे यूज़ करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। कि जैसे अभी हम क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करके शीट को प्रोटेक्ट शीट कर देते हैं। ठीक है जी। इसमें चाहें तो पासवर्ड दे सकते हैं कुछ भी, वन टू थ्री फोर मैंने दे दिया। फिर ये रीटाइप मांगता है, वन टू थ्री फोर। ठीक है। अभी क्या हो रहा है कि ये इस पर कुछ टाइप करने की कोशिश करता हूँ तो मेरा लॉक्ड आता है, प्रोटेक्टेड हर एक सेल। ठीक है। मैं चाहूँ तो इसको कस्टमाइज़ कर सकता हूँ कि जहाँ मैं protection चाहता हूँ वहाँ पे रहे और जहाँ नहीं चाहता वहाँ पे रहे। तो इसको होता कैसे है, ये नंबर के बगल में कंट्रोल वन से जो हमारा सेल डायलॉग खुलता है फॉर्मेट सेल का, जब हम उसमें देखेंगे तो हमारे पास सबसे लास्ट में protection है, protection का टैब है। इसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपकी सेल, ये दो ऑप्शन होते हैं, लॉक्ड और हिडन। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो लॉक्ड चेक्ड होता है। ठीक है जी। तो जब हम प्रोटेक्ट करते हैं तो जितनी भी सेल लॉक्ड होती हैं वो लॉक हो जाती हैं। ठीक है जी। हाँ, तो अब मान लीजिए कि मैं एक फॉर्म बनाता हूँ, एक फॉर्म बनाता हूँ, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे इन जगह पे एंट्री हो पाए और बाकी जगह ना हो पाए। ठीक है जी, येलो फील्ड्स में। ठीक है, तो इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल से क्लिक करके मैं इसको मल्टीपल सिलेक्शन कर दिया मैंने, कंट्रोल वन प्रेस किया तो protection वाला फॉर्मेट सेल खुल गया। अब मैं इसको अनलॉक कर देता हूँ, यहाँ से चेक हटा दिया मैंने, ओके किया। अब मैं इसको राइट क्लिक करके प्रोटेक्ट करता हूँ। तो जब मैंने अब इसको प्रोटेक्ट कर दिया है तो मैं और कहीं लिखने की कोशिश करूँ तो नहीं लिख पाऊँगा, पर जो सेल मैंने अनलॉक्ड की थी वहाँ पे मैं लिख सकता हूँ। ठीक है सर। इसी तरह से, हाँ जी, एक शीट में, हाँ जी, हाँ जी, हाँ सर मैं बता रहा हूँ। जैसे कि आपका, आप सिर्फ इस एरिया को लॉक रखना चाहते हैं, बाकी सी, शी, बाकी सारी शीट को अनलॉक रखना चाहते हैं। ठीक है, येलो एरिया इस बार लॉक रखना है कि इसमें कोई भी एंट्री ना कर पाए। तो इसमें हम क्या करेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट हर एक सेल हमारी लॉक्ड रहती है, तो हमने फॉर्मेट सेल का कंट्रोल वन से खोलना है और ये पहले अनलॉक कर देना है। सारी सेल्स हो गई, अब सबको सिलेक्ट करके किया तो सारी सेल अनलॉक हो गई। और इसको सिलेक्ट करके जब मैंने लॉक किया येलो फील्ड्स को, तो अब जब मैं इसको प्रोटेक्ट करता हूँ तो मैं बाकी सब जगह एंट्री कर सकता हूँ और इस पे एंट्री नहीं कर सकता। ठीक है सर, ठीक है सर, समझ आ गया कैसे करेंगे?
हाँ हाँ, और उसको अनलॉक करने वहाँ पे पासवर्ड देना है।
हाँ जी, हाँ जी, जैसे, अ, अनप्रोटेक्ट करेंगे तो यहाँ से अगर आपको फिर से सबको लॉक करना है तो कंट्रोल वन करके आपको ये सेटिंग बदलनी होती है। ठीक है, लॉक्ड रखना है, अनलॉक्ड रखना है, जैसे भी। पासवर्ड आप चाहें दे सकते हैं प्रोटेक्ट करते टाइम। तो ये पासवर्ड मांग रहा है अनप्रोटेक्ट करने के लिए। प्रोटेक्ट करते समय आप यहाँ पे पासवर्ड दे सकते हैं। ठीक है जी। उसके बाद एक और था ऑप्शन उसके अंदर हिडन का। मान लीजिए कि आपने कोई formula बनाया जो आप दूसरों को दिखाना नहीं चाहते हैं। जैसे मेरा सम का formula है, मैं ये दूसरों को दिखाना नहीं चाहता हूँ, या कोई भी formula ऐसा है जो मैं दिखाना नहीं चाहता हूँ protection के दौरान, तो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल वन से जाके यहाँ पे हिडन चेक कर दूँगा। सेल चाहे लॉक्ड हो अनलॉक्ड हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब मैंने इसको हिडन पे क्लिक कर दिया, जब मैं शीट को प्रोटेक्ट करता हूँ तो आपके यहाँ पे formula नहीं दिखाएगा। ठीक है जी, बाकी जगह वैल्यू दिखाएगा पर आपका formula जहाँ लगा होगा वहाँ कुछ नहीं दिखाएगा। ठीक, ठीक है जी, चाहे लॉक्ड हो चाहे अनलॉक्ड हो सेल। उसके बाद मान लीजिए कि आपको एक रिपोर्ट बनानी है, एक फॉर्म बनाना है, एम्प्लॉय मैनेजर। तो ये इस सिनारियो में क्या है कि हम चाहते हैं कि ये ईएमपी की रेंज है, एम्प्लॉय की रेंज है या मैनेजर की रेंज है, ठीक है, तो एग्जीक्यूटिव की या मैनेजर की किसकी भी ले लो। तो हम एक ऐसा फॉर्म बनाना चाहते हैं जिसमें एम्प्लॉय अपने टास्क एंटर कर सके, मैनेजर उसे अप्रूव या डिसअप्रूव करे, पर ये दोनों आपस में एक दूसरे की फील्ड को ना छेड़ पाएँ, उसमें चेंज ना कर पाएँ। ठीक है जी। तो रेंज लेवल का protection कैसे होगा, आप इसको सिलेक्ट कीजिए एम्प्लॉय के लिए जो बनाना चाह रहे हैं हम, और रिव्यू में जाते हैं। रिव्यू में हमारे पास रिव्यू टैब में allow user to edit range का ऑप्शन है।
इसमें जाएंगे हम, न्यू करेंगे, रेंज का नाम दे देता हूँ मैं कि ई एम पी इसका टाइटल रहेगा। रेफर्स टू सेल, ये किस सेल को रेफर कर रहा है आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे, और उसका पासवर्ड क्या रखना है, मैं पासवर्ड भी ई एम पी रख देता हूँ। ठीक है, ओके कर देंगे। दोबारा पासवर्ड देना है, ओके। तो एक रेंज हमारी ई एम पी के नाम से क्रिएट हो गई जिसका पासवर्ड ई एम पी है। फिर दूसरी रेंज बनाता हूँ न्यू करके एम जी आर मैनेजर की, और इसमें मैनेजर वाली फील्ड्स को सिलेक्ट कर लिया मैंने, सेल्स को, उसका पासवर्ड मैंने दे दिया M G R, okay, M G R retype password. ठीक है, दो रेंज क्रिएट हो गई। उसके बाद मुझे क्या करना है, शीट को प्रोटेक्ट कर देना है। चाहे यहाँ से भी कर सकते हैं और इधर से राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं। प्रोटेक्ट कर दिया मैंने शीट को। ठीक है जी। अब इसके बाद जैसे ही मैं इसमें एंटर करने चलता हूँ तो ये मेरे से पासवर्ड मांगता है। ठीक है जी, तो एम्प्लॉय को एम्प्लॉय का पासवर्ड बता दीजिए, मैनेजर को मैनेजर का बता दीजिए। ठीक है, पासवर्ड एंटर करने के बाद वो एंट्री कर सकते हैं। ठीक है जी, अगर इसमें करना चाहेंगे तो फिर पासवर्ड मांगेगा। ठीक है जी, और जैसे ही फाइल सेव करेंगे, जैसे पासवर्ड डालने के बाद इन्होंने एंट्री की, जैसे ही ये फाइल को सेव करके दूसरे को भेजेंगे वापस लॉक हो जाएगी रेंज। ठीक है सर।
खाली रेंज को ये करना है या शीट के लिए लॉक करना है?
नहीं, वो शीट भी होती है सर, विदाउट देखो सारा काम इसी से ही होगा, प्रोटेक्ट एंड प्रोटेक्ट से, बाकी तो सिर्फ सेटिंग्स हैं। ठीक है, ठीक है सर। इसके लिए क्या है कि रेंज आपकी लॉक्ड होनी चाहिए कंट्रोल वन से। ठीक है सर, तो आप पासवर्ड से एडिट का ऑप्शन दे रहे हो यूजर्स को। अब उसके बाद है कि आपने शीट तो प्रोटेक्ट कर ली है ना, पर कोई भी चाहे तो इस शीट को डिलीट कर सकता है, भले ही वो प्रोटेक्ट हो। डिलीट कर सकता है, नई शीट इंसर्ट कर सकता है, मूव कर सकता है, कॉपी कर सकता है। ठीक है जी, हाइड एंड हाइड कर सकता है। तो आप चाहते हो कि आपकी शीट्स में किसी तरह का चेंज ना हो, ना ही नई शीट कोई इंसर्ट हो, ना ही कोई शीट इसमें से डिलीट हो। तो आपके पास रिव्यू में प्रोटेक्ट वर्कबुक का ऑप्शन होता है। अगर आप इसको करेंगे, ये पासवर्ड मांगता है, ये क्या करेगा, आपके ये ऑप्शन को ग्रे कर देगा, प्रोटेक्ट वर्कबुक। तो आप insert, delete, rename, move, copy ये सब नहीं कर सकते शीट्स के साथ। ठीक है सर। दूसरी चीज़, जब हम शीट को प्रोटेक्ट करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शन होते हैं, select locked cell, select unlocked cell, format cell, format column, insert, delete, इस तरह के। तो ये वो ऑप्शन है जिस जिस पे आप चेक करेंगे तो यूज़र जो है प्रोटेक्शन के दौरान ये काम कर पाएगा। ये एक्सेप्शंस हैं, allow all users of this worksheet to select lock cell, select unlock cell, इस तरह से। ठीक है जी। तो मान लीजिए कि जब हमने शीट को प्रोटेक्ट किया इसको, मैं चाहता हूँ कि यूज़र जो है इसमें कॉपी पेस्ट भी ना कर पाए। ठीक है, मतलब जो हमारा लॉक्ड data है उसको कॉपी पेस्ट ना कर पाए। तो कॉपी पेस्ट के लिए ज़रूरी है कि वो पहले सिलेक्ट करे, विदाउट सिलेक्शन के तो कॉपी पेस्ट हो नहीं सकता। तो मैं क्या करता हूँ, सिलेक्ट लॉक्ड सेल के ऑप्शन को अनचेक कर देता हूँ। ठीक है जी, फिर ओके कर देता हूँ। अब ये क्या करेगा, इन तीनों में सिलेक्शन लेगा, पर बाकी कहीं भी क्लिक करता हूँ तो ये सिलेक्शन नहीं आएगा। एंटर से भी, टैब से भी सिलेक्शन ही नहीं देगा तो आप कॉपी नहीं कर सकते इनको। ठीक है सर। इसमें जैसे आपने शीट को अगर प्रोटेक्ट किया, ऑटो फिल्टर कराना चाहते हैं तो ऑटो फिल्टर का भी ऑप्शन दे सकते हैं ताकि लोग फिल्टर लगा पाएँ, सॉर्ट कर पाए वैल्यूज़ को। इस तरह के ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। ठीक है सर। उसके बाद अभी जितने भी ऑप्शन देखे हमने कि ये वर्कबुक, इस सब में सारा data आपको देख सकते थे, पर आप चाहते हैं जैसे आपकी क्रेडिट कार्ड या अकाउंट इन्फॉर्मेशन आती है वो विदाउट पासवर्ड के ओपन ही नहीं होती, तो आप चाहते हैं कि ये फाइल विदाउट पासवर्ड के ओपन नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो फाइल को सेव करते समय यहाँ पे एक ऑप्शन आता है टूल्स। ठीक है, इस टूल्स पे जाएंगे, जनरल ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे हमारे पास दो पासवर्ड हैं, password to open and password to modify. पहला ओपन करने के लिए पासवर्ड, दूसरा मॉडिफाई करने के लिए पासवर्ड, जो कि सारी शीट्स पे अप्लाई होगा। तो मॉडिफाई का मैं रिकमेंड करूंगा कि मॉडिफाई का पासवर्ड नहीं डालेंगे क्योंकि ये चेंज नहीं हो सकता बाद में। ठीक है, तो वन टू थ्री फोर मैं इसका पासवर्ड दे देता हूँ। पासवर्ड टू ओपन रिटाइप मांग रहा है, दे दिया और इस फाइल को सेव कर दिया प्रोटेक्शन के नाम से डेस्कटॉप पे सेव कर दिया। अब मैंने अब क्लोज कर दिया फाइल। अब जब मैं इस फाइल को खोलता हूँ तो क्या है, मेरे सामने पासवर्ड माँगता है। अब मैं पासवर्ड दूँगा तब ये फाइल खुलेगी। तो वो क्या किया था मैंने, फाइल को सेव करते टाइम पासवर्ड दिया था। अब हमें इस पासवर्ड को चेंज करना है तो कहाँ से होगा, यहाँ फाइल में जाके इन्फो के अंदर आपका प्रोटेक्ट वर्कबुक के ऑप्शन है जिसके अंदर एनक्रिप्ट विद पासवर्ड है। यहाँ पे आपका पुराना पासवर्ड है, आप चाहे तो इसको चेंज कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं। अभी मैंने डिलीट कर दिया, ओके कर दिया और फाइल को सेव करके क्लोज कर दिया। अब मैं ओपन करूँगा तो मुझसे पासवर्ड नहीं मांगेगा। तो एग्जिस्टिंग फाइल में इस तरह आप पासवर्ड भी लगा सकते हैं। ठीक है सर, हाँ तो ये क्लियर हो गया ना सर। तो अब हम क्या करते हैं, एक अभी हमने conditional formatting की है, थोड़ा बहुत आपको फार्मूले भी आते हैं। ठीक है सर, तो मैं क्या करता हूँ कि एक प्रोजेक्ट बना के देखते हैं। ठीक है, फिर आपको बस वही रिपीट करना है प्रैक्टिस के लिए। मेरे पास देखिए एक फ़ाइल है, अब इसके अंदर एक कैलेंडर आपने बना हुआ है। बेसिकली ये अटेंडेंस का सिस्टम है जिसमें अगर मैं मंथ चेंज करता हूँ, data validation लगाया हुआ है मैंने, मंथ चेंज करूँगा तो मंथ चेंज हो जाएँगे। ठीक है जी, कैलेंडर उसके हिसाब से अपनी पोजीशन चेंज करता है। जैसे थर्टी फर्स्ट फरवरी डालता हूँ, फरवरी तक का data आ रहा है आपका। और ये अटेंडेंस में आपका formula लगा हुआ है, सैटरडे संडे अपने आप कैलकुलेट हो रहा है। ये आपका चेंज हो रहा है कि कब की आप अटेंडेंस दिखा रहे हो। ठीक है, तो ये सब हम बनाने की कोशिश करते हैं अब तक जो हमने किया है। ठीक है सर, मैं इसको उड़ा देता हूँ फ़िलहाल।
तो मैंने अब data उड़ा दिया जिसमें मेरे पास है अभी data एम्प्लॉय आईडी, नेम और डेट ऑफ ज्वाइनिंग। ठीक है जी। अब मुझे इनके हिसाब से अटेंडेंस का एक सिस्टम बनाना है। मैं मंथ ईयर यहाँ से चेंज करना चाहता हूँ और यहाँ पे मैं टाइटल देना चाहता हूँ जो कि इससे कनेक्टेड रहेगा। तो सबसे पहले मंथ ईयर के लिए मुझे एंट्री करनी पड़ेगी data में जाके, data validation में। Data validation में गए, हमने लिस्ट लिया और 12 महीने हो रहे हैं, होते हैं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। यहाँ पे मैंने, हाँ, यहाँ पे मैंने इसको एंट्री कर ली 6 7, अच्छा एक गलत बटन प्रेस हो गया, हाँ 7 8 9 कॉमा। तो ये नंबर्स आपके ओके करेंगे तो इसमें लिस्ट में आ जाएंगे। ठीक है, आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से ईयर के लिए भी मैंने एक लिस्ट बना ली data validation से, 2015, 2016, 2017, जितना भी डालना चाहें डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाल लिया। तो सबसे पहले डेट लाने के लिए, इसके हिसाब से डेट बनाने के लिए हमारे पास एक डेट का formula होता है। ठीक है जी, डेट का, जिसमें पैरामीटर्स हैं ईयर, मंथ एंड डे। तो ईयर मैं यहाँ से ले लेता हूँ, मंथ में यहाँ से ले लेता हूँ और डे में मैनुअल 1 डाल देता हूँ। तो अभी हमारे पास जो डेट आ रही है वो हमारे कैलेंडर से आ रही है। जैसे ही हम कैलेंडर चूज़ करेंगे यह हमें उस मंथ की डेट दिखा देगा, उस ईयर की डेट दिखा देगा, क्योंकि इस formula में वहाँ से इनसे एंट्री की गई है। ठीक है जी। अब ये जो डेट है इनमें डायरेक्ट प्लस माइनस चलता है। पहली चीज़ तो मैं डेट का फॉर्मेट थोड़ा सा बदलना चाहता हूँ, कस्टम नंबर फॉर्मेट का यूज़ करूँगा। ये नंबर फॉर्मेट में हमने कस्टम नंबर फॉर्मेट पढ़ा था, इसमें मैं डी डी दे देता हूँ, जिससे ये डबल डिजिट में डेज दिखाएगा खाली मुझे। ठीक है जी, इस तरह से आ गया।
और इस डेट को कौन सा मंथ, कौन सा डे था, तो उसके लिए मैं टेक्स्ट formula यूज़ कर सकता हूँ, जिसमें नीचे से रेफरेंस लूँगा और इसमें फॉर्मेट टेक्स्ट में मैं तीन बार डी दे दूँगा, जिसका मतलब है एब्रीवेटेड डे नेम। ठीक है जी। तो जैसे ही मैं इस पर चेंज करूँगा ये अपने आप को चेंज करने लगेगा। अब इसमें मैं क्या करता हूँ, आगे मैं कर लेता हूँ, इसमें ये डेट है प्लस वन कर देता हूँ। ठीक है जी। यहाँ formula भी यही वाला कॉपी कर लेता हूँ और इसको ड्रैग कर देता हूँ, कब तक, इकतीस तक, अट्ठाईस, इकतीस तक, एक पे देख लेते हैं, इकतीस तक आ गया। तो अब ये एक तरह का कैलेंडर सा ही बन चुका है। जैसे मैं अप्रैल करता हूँ तो ये तीस तक आ रहा है, पर ये अगले महीने की भी डेट ले रहा है क्योंकि वो सिंपल प्लस कर रहा है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि मिनिमम जो है हमारी डेट रहेगी ट्वेंटी एट। उसके बाद का थोड़ा सा formula को ऑटोमेट करना है हमने। ठीक है जी। तो इस formula को ऑटोमेट कैसे करेंगे कि हमें प्लस वन ही चल रहा है हमारा, इफ़ का एक formula डाल देता हूँ मैं कि अगर ये डेट, ये जो कैलकुलेट करके आ रही है, प्लस वन करके आ रही है, ये डेट ग्रेटर देन हो जाती है हमारे ई ओ मंथ। ई ओ मंथ का एक formula होता है जिसमें स्टार्ट डेट और मंथ पड़ता है। स्टार्ट डेट आपकी कोई भी डेट हो सकती है, मतलब ये किसी भी डेट से आपका, अगर आप मंथ में ज़ीरो डालेंगे तो ये करंट मंथ की डेट दे देता, एंड, एंड डेट दे देगा उस मंथ की। मैं कह रहा हूँ कि अगर इस डेट के अकॉर्डिंग एंड मंथ की डेट इससे बड़ी है हमारी कैलकुलेशन से, मतलब ये कैलकुलेशन बड़ी है उस डेट से, तो यहाँ पे ब्लैंक आ जाना चाहिए। ठीक है जी। अदरवाइज जो कंडीशन चल रही है ए डी फाइव प्लस वन वो चलती रहे। ठीक है जी। इसको मैं आगे तक ड्रैग कर देता हूँ। अभी क्या है कि ये रुक तो गया पर अगले में एरर दिखा रहा है। एरर क्यों दिखा रहा है? क्योंकि ये formula प्लस वन करने की कोशिश कर रहा है ब्लैंक में, तो ब्लैंक में तो प्लस वन हो नहीं सकता। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस फॉर्मूले को इफ़ एरर के अंदर डाल देंगे। इफ़ एरर के अंदर डालने से हमें दो पैरामीटर मिलते हैं, एक वैल्यू और वैल्यू इफ़ एरर। तो वैल्यू में आपका पूरा formula आ जाएगा और वैल्यू इफ़ एरर में हम ब्लैंक दे देंगे, डबल इन्वर्टेड कॉमा। ठीक है जी, कि अगर एरर आए तो ब्लैंक कर दे। तो इस formula को जब मैं ड्रैग करूँगा तो ये हमारा एक कैलेंडर टाइप बन गया है। तो यहाँ जैसे ही आप मंथ डालेंगे वहाँ तक आएगा। ठीक है सर।
ये देखिए, यहाँ ईओ मंथ होता है एंड ऑफ मंथ का formula, जिसमें स्टार्ट डेट कोई भी, हाँ कोई भी डेट हो सकती है, ज़रूरी नहीं वन है। तो उसमें क्या करेंगे, अगर आप ज़ीरो डालेंगे मंथ में तो उस, उस मंथ की लास्ट डेट दिखा देगा, लास्ट डेट आ जाती है कैलकुलेट करके, ठीक है। हाँ अगर आपने डेट के, हाँ डेट के formula अगर देखेंगे तो उसमें ये formula होगा, ठीक है। अगर नहीं किया तो कोई नहीं, हम नेक्स्ट टाइम ये करेंगे सारे फॉर्मूले दोबारा से, ठीक है जी। अभी मैं खाली आपको सैंपल दिखा रहा हूँ कि कैसे हम ऑटोमेशन करते हैं। यहाँ मैं बॉर्डर दे देता हूँ, ठीक है जी। तो एक मेरा कैलेंडर प्रोटोटाइप यहाँ पे चल रहा है, पर मैं चाह रहा हूँ कि जब मंथ कम हो रहे हैं तो हमारे पास ये बॉर्डर भी ना आए। कैलेंडर तो हमारा बन गया, अब मैं चाहता हूँ कि ये बॉर्डर भी ना आए, है ना। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम एक formula बनाएँगे। अभी हमारे पास हमने किस किस चीज़ के लिए formula बनाना है कि एक तो सैटरडे संडे हो तो येलो में हाईलाइट हो जाए, ठीक है जी। कोई गवर्नमेंट हॉलीडे हो तो ऑरेंज में हो जाए, आज की डेट को ब्लू में दिखाए। तो स्टार्ट करते हैं पहले सैटरडे संडे से। तो हमारे पास एक और का formula है जिसमें हम ये डेट चेक करेंगे। अभी हमें इसी के लिए बना, इसमें मैं इसको लॉक कर दूंगा फाइव को, क्योंकि मैं चाहता हूँ, क्योंकि formula भी ड्रैग डाउन होता है साथ में, तो ये formula में रो लॉक करने से क्या होगा कि ये वैल्यू नहीं ड्रैग डाउन होगी। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि ऊपर मैं दे देता हूँ, ऊपर में ये डी फोर में, मतलब अगर ये वैल्यू सैटरडे हो या संडे हो, इसको फिक्स कर देता हूँ फिर से फोर को, खाली कॉलम नहीं फिक्स करूँगा, इक्वल टू संडे हो। तो और का formula क्या करता है, जब इसमें आप लॉजिकल टेस्ट देते हैं, लॉजिकल वन लॉजिकल टू, इन दोनों में से एक भी ट्रू दे देता है तो और का formula ट्रू आपको डिलीवर कर देगा यहाँ पे, ठीक है जी। और conditional formatting में ट्रू फॉल्स के ही फॉर्मूले चाहिए होते हैं। तो ये formula क्या करेगा, यहाँ पे सैटरडे हो या संडे हो, दोनों में से कोई भी होगा तो ट्रू दिखाएगा। इस formula को हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ से ये पूरा का पूरा सिलेक्ट कर लेंगे। Conditional formatting, new rule, use formula. इसमें मैंने formula पेस्ट कर दिया, फॉर्मेट में चला गया मैं, फिल येलो।
ओके ओके, तो आपका येलो आने लग गया। मंथ चेंज करके देखेंगे तो जहाँ सैटरडे संडे है वहाँ चेंज हो जाएगा। ठीक है सर। इसके बाद मैंने क्या किया है, कुछ डेट्स यहाँ पे रखी हैं, कैलेंडर मतलब गवर्नमेंट हॉलीडेज़ की। ठीक है, नेम डिफाइन करना आता है आपको सर। जैसे इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, अगर वैसे सिलेक्ट करूँ तो क्या होता है, ये आपको दिखाएगा ए टू से लेकर ए ट्वेंटी तक। हाँ जी, आप चाहें तो इसको कस्टम नाम दे सकते हैं, अपना कुछ भी नेम दे सकते हैं। सिलेक्ट किया मैंने और यहाँ पे डाल दिया मैंने ए, हाँ एच एल, इसको डिफाइंड नेम रेंज कहते हैं। तो मैंने नेम बॉक्स में इसका नाम एच एल रख दिया। तो अब मैं इक्वल टू एच एल करूँगा तो इसका मतलब है ये रेंज। ठीक है सर, इसमें मुझे शीट के नाम की ज़रूरत नहीं होती है, नहीं तो बाकी के लिए मुझे क्या लिखना पड़ता है, शीट आ, ये हॉलीडे, हॉलीडे शीट का नाम है, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, फिर रेफरेंस लिखना पड़ता है इस तरह से। पर इसमें आप डायरेक्ट रेफर कर सकते हैं किसी भी शीट में, इनमें सिर्फ नाम से एच एल। ठीक है सर, तो मैंने एच एल कर दिया इसका नाम। अब मुझे क्या करना है कि इस लिस्ट में कोई भी डेट मेरी इनमें से पड़ती है तो कैसे चेक करूँगा, एक काउंट इफ का formula बना दे, काउंट इफ का formula लगा देता हूँ। काउंट इफ में मैंने जो रेंज ले ली वो एच एल ले ली कि हॉलीडे लिस्ट, और उसमें दे दिया ये डेट। इसमें मैं ये डेट चेक कराऊंगा, फाइव को लॉक कर देता हूँ कि इसमें कहीं सरकारी छुट्टी, क्या ये डेट इस हॉलीडे लिस्ट में पड़ रही है, तो काउंट क्या करेगा, उसका काउंट दे देगा। अगर पड़ रही होगी तो वन दे देगा, अदरवाइज ज़ीरो करेगा। ठीक है सर, जैसे कि अभी एक मार्च है ये, तो अगर इनमें एक मार्च है तो यहाँ पे ये वन दे देगा। ठीक है सर, तो इस formula को ट्रू फॉल्स में बदलने के लिए मेरे को लगाना है कि क्या ये ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो ज़ीरो से जैसे ही अप होगी वहाँ ट्रू आ जाएगा, अदरवाइज फॉल्स आ जाएगा। तो मुझे ये formula कॉपी करना है और इसके अंदर डालना है। सिलेक्ट करके रेंज में मैं दे देता हूँ conditional formatting, new rule, use formula और इसमें डाल देता हूँ। फॉर्मेट में गया, ऑरेंज कर लिया, ओके ओके। देखिए जिस डेट पे वो आ रहा है, जैसे टेंथ ऑफ मार्च आ रहा है, ट्वेंटी सेवन मार्च आ रहा है, ट्वेंटी नाइन मार्च आ रहा है, तो आप देखेंगे ये हॉलीडे लिस्ट में तीनों अवेलेबल है। तो जहाँ जहाँ वो formula ग्रेटर देन ज़ीरो हुआ वहाँ पे ये सेल हाईलाइट हो गई। आप चेंज करेंगे तो डेट चेंज हो रही है, उसी के साथ ही आपका ग्राफ चेंज हो रहा है इसमें। ठीक है सर। अब आते हैं टुडे, आज की डेट पे। आज की डेट को स्पेशली अलग से हाईलाइट करके दिखाए अलग फॉर्मेट में, तो उसके लिए बहुत सिंपल formula है। हम इस डेट को चेक कर लेंगे, क्या ये इक्वल टू टुडे है, टुडे के formula से। ठीक है सर, इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ तक सिलेक्ट कर लिया हमने, न्यू रूल, यूज़ formula और यहाँ पे डाल दिया। फॉर्मेट में मैंने ब्लू चूज़ किया और फॉन्ट मैंने कर दिया बॉर्डर बोल्ड। ओके ओके, तो जहाँ आज की डेट थी वहाँ अलग से आ गया। ठीक है सर, चेंज करेंगे, जहाँ आज का होगा वहाँ तक आएगा। इसके बाद मान लीजिए कि मैं लीव एंटर करता हूँ, इस तरह से लीव आएगी, तो इसको मैं चाहता हूँ कि रेड में, अ, बोल्ड अलग से दिखाए, वही सिर्फ सेल। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, formula ये एंट्री वाली जगह पे लगाना पड़ेगा, यहाँ पे डी सिक्स में, और इसको लॉक नहीं करूँगा मैं इस बार। अगर ये इक्वल टू एल है बस, तो ये मुझे ट्रू फॉल्स में दे देगा, और यहाँ पे मैं इसको अप्लाई कर दूंगा, न्यू रूल यूज़ formula, और अप्लाई कर दूंगा इसमें, फिर रेड फॉन्ट में बोल्ड कर दिया मैंने। ओके ओके, तो इसमें कहीं भी, कहीं पे भी एल आता है तो ये अलग से हाईलाइट हो जाएगा। ठीक है सर, अब इसमें एक्स्ट्रा बॉर्डर्स को हटाते हैं। तो एक्स्ट्रा बॉर्डर्स के लिए आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ब्लैंक है, ठीक है। तो मैं इसको बस इतना करूँगा प्रोग्राम कि अगर ये और इसमें रो को लॉक कर दूँगा, इक्वल टू ब्लैंक है तो यहाँ पे बॉर्डर नहीं आना चाहिए। ये formula मैंने कॉपी कर लिया और सिर्फ इसी सेक्शन पे लगाऊंगा। New rule, use formula, paste किया, फॉर्मेट में गया, बॉर्डर्स पे गया। अब बॉर्डर्स में आपको ग्रे बॉर्डर्स टाइप दिख रहा होगा, तो इसका मतलब होता है कि यहाँ पे अगर है तो रहने दे, मतलब एज इट इज़ का साइन होता है ये, एज इट इज़, तो जैसा है वैसा रहने दे। अगर मैं इसको हटा दूंगा तो नहीं है तो वो लगा देगा, और एकदम वो कर दूंगा वाइट तो ये हटा देगा, पूरी तरह से हटा देगा उसमें, उस कंडीशन के ट्रू होने पे। बस मैंने ओके किया, ओके किया, हो गया, यहाँ कोई बॉर्डर नहीं है। जैसे ही हम आगे बदलेंगे, जितने तक दिन जाते हैं ये बॉर्डर ले लेगा। एक जनवरी फुल आ रहे और फरवरी में बॉर्डर भी आपके चलने लग गया। ठीक है सर, तो ये पूरा कैलेंडर की तरह मूव हो रहा है। अब मुझे formula लगाना है इसमें कि formula से मेरी एंट्री हो। ठीक है जी, तो इसमें formula एंट्री के लिए क्या करेंगे, जैसे जो डेट स्टार्ट हो जाए होनी चाहिए वो डेट ऑफ ज्वाइनिंग के बाद से होनी चाहिए एंट्री। ठीक है जी, और कब तक होनी चाहिए, टुडे तक, आज की डेट तक। ठीक है, और जहाँ पे सैटरडे संडे है वहाँ पे वीकली ऑफ आना चाहिए, और जहाँ हॉलीडे है वहाँ पे एच आना चाहिए। उसके बाद ये चेक करेगा कि कहीं लीव तो नहीं ली है। लीव का सिस्टम मैं बाद में समझाता हूँ, पहले हम इसको अब formula से कंप्लीट करते हैं। तो मैंने इफ़ का formula से स्टार्ट किया और मैंने कहा कि अगर ये डेट, इसमें मैं कॉलम लॉक कर दूंगा, सी के आगे लगा दूंगा ताकि मैं ये formula जब इधर ड्रैग करूं तो ये डेट नहीं खिसकनी चाहिए, पर रो को लॉक नहीं करूंगा ताकि नीचे मैं जा सकूं, हर एक के लिए अपनी डेट ले। अगर ये ग्रेटर देन है हमारी ऊपर वाली डेट से, जिसमें मैं रो लॉक करूंगा ताकि मैं नीचे लॉक करूं, नीचे ड्रैग करूं, तो ये फाइव ये नहीं चेंज होनी चाहिए बल्कि इधर इधर होनी चाहिए, तो मैं कॉलम नहीं लॉक करूंगा। तो अगर हमारी ये डेट इससे बड़ी है सी सिक्स अगर हमारा इससे बड़ा है तो हमारे पास ब्लैंक हो जाए, अदरवाइज प्रेजेंट आ जाए। ठीक है जी, ये formula शुरुआत में हमने किया। तो हम जब इसको ड्रैग करेंगे तो आपकी एंट्री जो है डेट ऑफ ज्वाइनिंग के बाद स्टार्ट होगी। ठीक है सर। अब दूसरी जगह हमें कहाँ रोकना है, टुडे पे। यहाँ पे आके जब डेट हमारी टुडे हो जाए तब रुक जाए। तो मैं इसमें करूँगा, इस पी की जगह इसको हटा देता हूँ, इफ़ का एक formula लगाता हूँ, ब्रैकेट ओपन क्लोज साथ में ही कर लूँगा ताकि ब्रैकेट की दिक्कत बाद में ना हो। इसमें कंडीशन लगाऊंगा कि अगर हमारी ऊपर वाली डेट टुडे से बड़ी है तो वहाँ पे ब्लैंक आ जाए, अदरवाइज पी आ जाए। ठीक है, इस फॉर्मूले को भी ड्रैग कर दूंगा तो ये करंट डेट तक आपको दिखाएगा, आज की डेट तक एंट्री। जनवरी में करता हूँ इसको, फुल एंट्री दिखा रहा है। ठीक है सर, तो अभी हमने डेट ऑफ ज्वाइनिंग से टुडे तक किया। अब मुझे वही जो सैटरडे संडे वाला formula मैंने लगाया था और वाला, ये ट्रू फॉल्स हमें दे ही रहा है, इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे formula में गया और इसमें एक और इफ़ की कंडीशन लगा ली कि इफ़ इसमें सैटरडे संडे आए। ठीक है जी, तो सैटरडे संडे आएगा तो क्या करना है, इसे वीकली ऑफ करना है, अदरवाइज पी करना है। ये कर दिया तो हम इसको ले गए, तो आप देखेंगे वीकली ऑफ में चेंज हो गया ये। ठीक है जी, हॉलीडेज़ पे करना है। अब हॉलीडेज़ के लिए मैंने इसको एच एल बनाया था तो यहाँ पे मेरे पास है, ये भी सही दे रहा है, तो इसको कॉपी कर दिया, यहाँ पे किया, ये पी हटा के, बार बार मुझे ये पी हटा के बस नया formula प्लेस करना है और कंडीशन लगाते जाना है, जैसे मैंने आपके प्रोजेक्ट में किया था सेम ऐसे ही, उसमें भी एक ही एक formula मैं इसी तरीके से लगा रहा था।
क्योंकि formula कभी भी हम एक बार में, एक बार में पूरा formula नहीं लगा सकते, तो हमें अपने formula को कंप्लीट करना होता है। हाँ जी, ये तो एडवांस वाला है, मैं इसके, इस प्रोजेक्ट के बाद आपके फॉर्मूले स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है जी। तो अभी मैं आपको एक पहले से ही दिखा दे रहा हूँ पिक्चर, ताकि आपके बाद में और ज़्यादा क्लियर रहे, ठीक है। तो मैंने काउंट इफ्स में वो वाला लगा दिया कि अगर इसमें ट्रू आए तो एच आ जाए, अदरवाइज पी आ जाए। तो अब इसको मैंने ड्रैग किया तो जहाँ एच है वहाँ ये आ जाए। अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे संडे है, formula यहाँ वीकली ऑफ दिखा रहा है पर कलर हो रहा है। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे हमें प्रायोरिटी सेट करनी है इनकी, conditional formatting की अपने। यहाँ पे गए मैनेज रूल में, तो मैं चाहता हूँ कि सैटरडे संडे ही सबसे पहले आना चाहिए अगर है तो, तो सबसे ऊपर उसको शिफ्ट कर दिया। उसके बाद मैंने किया सेकंड प्रायोरिटी है हॉलीडे की, तो हॉलीडे को उसके नीचे कर दिया। उसके बाद मैंने कहा थर्ड प्रायोरिटी है टुडे की, ठीक है जी, और बाकी इन दोनों में प्रायोरिटी की ज़रूरत नहीं। अप्लाई कर दिया तो अब हमारा जहाँ येलो होना चाहिए था वहाँ येलो हो रहा है, जहाँ हॉलीडे आना था वहाँ हॉलीडे आ रहा है, अकॉर्डिंग टू formula हो गया हमारा, ठीक है जी। अब इसमें बचा लीव, हॉलीडे भी हो गया, वीकली ऑफ भी हो गया, अब लीव डालने का रह गया। तो लीव डालने के लिए भी मैंने काउंट इफ का ही सिस्टम यूज़ किया है, पर काउंट इफ में मैं खाली डेट नहीं चेक करा सकता। जैसे कि यहाँ पे मैं खाली उस लिस्ट में डेट चेक करा दे रहा था तो मुझे उसमें पूरा कॉलम पे वर्किंग करनी थी, फुल कॉलम पे, पर मुझे एक सेल पे वर्किंग करनी है अब। तो मुझे कैसे पता पड़ेगा कि किसने कब लीव ली है? डेट तो चलो मुझे पता पड़ जाएगी, कहीं एंट्री कर दूंगा कि ये डेट। अब किसने ली है उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, काउंट इफ कैसे चेक करेगा? तो मैंने इसके लिए एक अलग से इंजन बनाया, एक सिस्टम बनाया। इसमें मैं क्या करता हूँ, नेम डाल देता हूँ, ये नेम, कौन सी डेट को छुट्टी ली है इन्होंने, ठीक है जी। इसमें मैं data, data validation के अंदर वो लिस्ट डालनी है मुझे नाम की, तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट किया मैंने और इसका नाम कर दिया E I D, employee I D, E I D. और यहाँ पे मैं data validation के अंदर जाके लिस्ट के अंदर जाके उसको कर दूंगा इक्वल टू ई आई डी, जिससे यहाँ पे वो एम्प्लॉय आईडी की लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ पे मैं ई आई डी कर देता हूँ, यहाँ नेम कर देता हूँ, यहाँ डेट कर देता हूँ। ठीक है जी, कॉपी किया मैंने, validation मैं नीचे तक भी पेस्ट कर सकता हूँ जहाँ तक चाहिए मुझे। पेस्ट स्पेशल से validation पेस्ट कर दी मैंने सेम, तो हर जगह वो लिस्ट आ सके। उसके बाद इसका नेम लाना है तो वो मैं ऑटोमेटिक भी ला सकता हूँ, किससे, VLookup से। VLookup से मैं ले आया, Lookup वैल्यू मैंने चूज़ की, Table एरे मैं यहाँ से चूज़ कर लूँगा, VLookup तो आता है ना सर, और कॉलम इंडेक्स 2 और 0। ठीक है जी, यहाँ पे आ गया। अब मैं इस formula को भी नीचे तक ड्र-, हाँ, ड्रैग करना चाहता हूँ, पर ये एरर ना आए इसके लिए मेरे पास है इफ एरर। इफ एरर का formula पता है सर, इफ एरर, इसमें क्या है, आप VLookup दे देंगे, कॉमा के बाद वो दे देंगे कि अगर एरर आता है तो क्या आना है, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा यानी कि ब्लैंक। तो इस formula को मैं नीचे तक ड्रैग कर दूंगा, तो अगर एरर आती है इसमें तो ब्लैंक हो जाता है। अब यहाँ पे सिंपली डेट एंटर करनी है। ठीक है जी, इसके साइड में मैंने बनाया एक हेल्पर कॉलम। तो मैंने एक डेट डाली, कौन सी को छुट्टी दूं मैं दे देता हूँ, नवंबर में 20 तारीख को विकास को छुट्टी देनी है। ठीक है, नवंबर में तो विकास zero zero E zero zero three है, 20 नवंबर 15। मैंने क्या किया, यहाँ से आईडी ली और इसको कंकैटिनेट किया एंड के साइन से और डेट को। तो डेट तो आपको पता है कि कुछ नंबर्स होते हैं, ई जीरो जीरो थ्री के बाद जो नंबर्स आ रहे हैं वो इन दोनों के मैच हो गया, एक आईडी बन गई। अब ये आईडी का क्या फ़ायदा है, एम्प्लॉय आईडी और डेट का, अगर मैं दोनों को कंबाइंड करता हूँ तो मुझे पता पड़ जाएगा कि किस एम्प्लॉय ने किस डेट में छुट्टी ली है। पर उसको चेक कैसे करेंगे, सिंपल हॉलीडे लिस्ट की तरह ही इसका भी नेम डिफाइन कर लेंगे। इसका मैं कर देता हूँ एल आर नाम, यानी कि लीव रिकॉर्ड, इस रेंज का नाम एल आर कर दिया।
अब एल आर को मैं काउंट इफ के अंदर यूज़ कर लूँगा। काउंट इफ एल आर हमारी रेंज हो गई, जो कि कॉम्बिनेशन है एम्प्लॉय आईडी का और कंकैटिनेट कर दिया मैंने डेट का। अब जब ये formula ड्रैग होगा तो इसमें मैं कुछ चीज़ फिक्स करना चाहता हूँ, डॉलर लगा दूँगा ए के आगे ताकि ये एम्प्लॉय आईडी ना आगे खिसके, और इसमें मुझे रो लॉक करनी है ताकि कॉलम में तो ये डेट चले पर रो में ना चले। ठीक है जी। तो अगर इसने छुट्टी ली होगी तो यहाँ पे वो उस लिस्ट से उठा लेगा और यहाँ पे ज़ीरो से अबव कर देगा, तो मुझे वही ग्रेटर देन ज़ीरो वाला साइन देना है। ठीक है जी। तो जैसे ही छुट्टी आएगी ये formula हमें ट्रू रिटर्न कर देगा। अब ये formula मैं डाल देता हूँ अपने इफ़ के formula के अंदर, जहाँ पे हम पी कर रहे थे वहाँ पे मैं इफ़ का formula लगा दूँगा और ये कंडी ये लॉजिकल टेस्ट डाल दूँगा और इसमें कर दूँगा कि अगर ग्रेटर देन ज़ीरो आता है तो यहाँ पे एल आ जाए, अदरवाइज पी आ जाए। ठीक है जी। अब मैं इस formula को फाइनली ड्रैग कर देता हूँ। ठीक है, आ गया। तो ये हमारा बनके चल तैयार हो गया अटेंडेंस मॉनिटरिंग सिस्टम। टाइटल के लिए क्या करना है, यहाँ पे मैंने फॉन्ट वगैरह थोड़ा सा चेंज कर दिया, बिग कर दिया, एक formula डाल दिया इक्वल टू, और इन्वर्टेड कॉमा में मैंने लिख दिया attendance of the attendance for the month of space inverted comma. इसमें मैंने वही टेक्स्ट का formula दे दिया और यहाँ से डेट को रेफर किया और इसका फॉर्मेट दे दिया मैंने एम एम एम, चार बार एम कर दिया, डैश वाई वाई। तो ये फॉर्मेट मैंने दे दिया जिससे मेरा ये इससे अटैच हो गया। ठीक है सर, तो ये क्लियर हुआ सर आपको। अब मैं आपको ये फाइल भी मेल कर दूँगा और आपने इसको फाइल को देख के conditional formatting वगैरह देख के एक बार बनाने की कोशिश करनी है। ठीक है सर, इससे आपकी formula की जो प्रैक्टिस है वो ज़्यादा हो जाएगी। बाकी मैं धीरे धीरे अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में अपने formula चालू करूँगा। मतलब कि नेक्स्ट वीक तो मैं रहूँगा नहीं, कल तो आप लेंगे क्लास?